Let us start part 2. Part 2 में हम आगे की स्टोरी पढ़ते थे, पढ़ते हैं। अभी तक हमने स्टोरी में पढ़ा कि जो रमन है, तेनाली रमन, वो दिल्ली पहुँच चुके हैं और उनका बहुत अच्छे से welcome हुआ है, सभी लोग खुश हैं, उन्हें सारे कंफर्ट की चीज़ें वहाँ पर मिली है। अब आगे स्टोरी को हम पढ़ते हैं। क्या है स्टोरी में? Yet there was one thing that puzzled him. पर इन सब चीज़ों में एक चीज़ थी जो उन्हें पजल कर रही थी। क्या थी वो? कि वो इतने अच्छे अच्छे बेस्ट जोक्स वो बाबर के आगे सुना रहे थे, राजा बाबर को सुना रहे थे, but there was no sign of amusement from him और the courtiers. पर कोई भी ऐसे अम्यूज़ नहीं हो रहे थे, हैप्पी नहीं हो रहे थे, उनके जोक्स पे हंस नहीं रहे थे, ना तो राजा ना उनके राज दरबारी। This people he thought do not know how to laugh. उसे लगने लगा कि इतने अच्छे अच्छे जोक्स सुना रहा हूँ पर इन लोगों को शायद हंसना ही नहीं आता है, उन्हें पता नहीं है कैसे हंसते हैं। कौन सोच रहा था ऐसा? Tenali Raman. He kept up his efforts for 15 days. उसने कंटिन्यूसली 15 डेज तक एफर्ट्स लगाए, नए नए जोक सुनाए। But felt his jokes were becoming weaker with every passing day. पर उसे लगने लगा कि हर दिन मेरे जोक्स कैसे होते जा रहे हैं, कमज़ोर होते जा रहे हैं, कोई भी हंसने को तैयार ही नहीं था। On the 16 day Raman did not attend the court. सोलहवें दिन रमन कोर्ट अटेंड करने गया ही नहीं। क्यों नहीं गया? बाबर जब वो नहीं गए कोर्ट में तो बाबर हंसने लगे और उन्होंने खुद से ही सोचा, जब वो डेली वॉक पे जा रहे थे, रोज वॉक पे जाते थे वो, तो वॉक पे निकले तो उन्होंने सोचा हो सकता है maybe he has already accepted defeat, हो सकता है तेनाली रमन ने अपनी डिफीट मतलब अपनी हार को स्वीकार कर लिया हो। अ शॉर्ट वाइल लेटर, आगे चल ही, अ, चलते जा ही रहे थे उसी टाइम पे Babur spotted an old man, उन्हें एक ओल्ड मैन दिखाई दिया बाबर को, with a flowing grey, grey beard by the road. उनकी जो दाढ़ी थी उस ओल्ड मैन की बहुत बड़ी थी और ग्रे कलर की थी, मतलब सफ़ेद पड़ चुकी थी, बहुत बूढ़े थे वो दादाजी। The man was trying to plant a seed. जो वो आदमी था, बूढ़ा व्यक्ति था, वो एक सीड को प्लांट करने के लिए ट्राई कर रहा था, बीज को वो प्लांट कर रहा था, लगा रहा था। Babur walked up to the man. Babur चलकर कहाँ गए, उस मैन के पास गए और पूछा, grandfather what are you doing? Grandfather आप क्या कर रहे हो? तो ग्रैंडफादर मतलब वो बूढ़ा व्यक्ति कहता है, I am planting a mango tree. क्या कहता है? मैं तो मैंगो ट्री प्लांट कर रहा हूँ। Replied the old man is a shaking voice. In a shaking voice मतलब जब बूढ़ा व्यक्ति होता है वो कैसे, उसकी आवाज़ भी एकदम हिलती है ना, आवाज़ भी बराबर नहीं आती है, तो बिल्कुल शेकिंग वॉइस में रिप्लाई करता है कि बेटा मैं तो क्या कर रहा हूँ, एक मैंगो ट्री प्लांट कर रहा हूँ। Once it grows the fruits well will sell very well. एक बार बस ये ग्रो हो जाए, उग जाए, फिर मैं इसके फ्रूट्स को क्या करूँगा, बेचूँगा, बहुत अच्छे से बिकेंगे इसके फ्रूट्स इस मैंगो ट्री के। Babur said But you are old and might not live at the fruits, so what use is the tree to you? Babur कहने लगे कि ओल्ड मैन आप तो बहुत बूढ़े हो चुके हो और जब तक इस पे फ्रूट्स लगेंगे हो सकता है कि आप तो जिंदा भी नहीं रहो, तो आप इस ट्री को लगाकर क्या कर रहे हो फिर? तो ओल्ड मैन कहते हैं गॉड इज ग्रेट। गॉड कैसे हैं? ग्रेट हैं। After all he made my father plant trees whose fruits I ate. After all मेरे फादर को उन्होंने बताया कि ट्रीज प्लांट करना चाहिए, उन्होंने प्लांट किए ट्रीज और उनके फ्रूट्स मैं खा रहा हूँ। मतलब मेरे फादर ने पेड़ लगाए और उनके फ्रूट्स मैं खा रहा हूँ। And if my father planted trees so that I could enjoy the fruits, why can't I plant trees for others to enjoy their fruits? वो कहता है कि जब मेरे फादर ने मेरे लिए फ्रूट्स लगाए तो मैं क्यों नहीं दूसरों के लिए फ्रूट लगाऊं? मतलब जब मैं ये पौधा लगाऊंगा और जब तक ये फ्रूट्स देंगे तब तक मैं चाहे ना रहूं, पर कोई और तो इसके फ्रूट्स खाएगा ना। That was very well said Babur. Babur बहुत खुश और उन्होंने कहा हाँ ये बात तो आपकी बिल्कुल सही है। He asked his attendant. Attendant means एक प्रकार का सर्वेंट होता है जो किसी के भी साथ चलता है, तो राजा के साथ चलने वाला वो जो पर्सन था वो अटेंडेंट था। राजा ने उससे कहा to give the old man a bag of 100 gold coins. उन्होंने कहा कि ये जो ओल्ड मैन है इसे 100 गोल्ड कॉइन्स दे दो। किसे कहा? उनके अटेंडेंट को कहा। मतलब क्या था कि जब भी कोई अच्छा काम करता था, जब भी वो किसी से इम्प्रेस हो जाते थे तो वो उसे 100 गोल्ड कॉइन्स दे दिया करते थे। अब इस बूढ़े बाबा की बात से ये क्या हो गए, राजा इम्प्रेस हो गए और उन्होंने कहा अपने अटेंडेंट से कि इन्हें 100 गोल्ड कॉइन्स दे दो। God is great said the old man in a trembling voice. फिर से वो कहता है गॉड इज ग्रेट, अपनी आवाज़ को ट्रेम्बल करते हुए, मतलब अभी भी उसकी आवाज़ बराबर नहीं आ रही है। And so is the emperor, other man get their fruit after the trees grows, but I have got mine even before I planted the tree. See the very thought of doing good to others bring such good results. अब वो बूढ़ा व्यक्ति कहता है गॉड इज ग्रेट, देखो मैंने तो लोगों के लिए अच्छा करने के लिए सोचा, मैंने लोगों के लिए फ्रूट्स लगाने के लिए पेड़ को उगाया और मेरा तो अच्छा अभी हो गया, आपने मुझे 100 गोल्ड कॉइन्स दे दिए, मैंने तो अभी प्लांट किया भी नहीं है ट्री को, पर अब मेरे पास मेरे पैसे आ गए हैं। तो जब हम दूसरों के लिए अच्छा करते हैं तो अच्छाई हमारे पास खुद ब खुद चले आती है। मतलब अच्छाई का रिजल्ट कैसा होता है? अच्छा होता है। तो बाबू ने क्या किया, अपना सिर हिलाया और कहा अगेन वेरी वेल सेड, फिर से आपने बिल्कुल सही बात कही। The attendant gave the old man another bag of gold coins. अब जब कोई अच्छी बात कहता था तो क्या होता था, वो उसे एक बैग देते थे गोल्ड कॉइन्स के, जिसमें हंड्रेड गोल्ड कॉइन्स होते थे। तो अब जब दूसरी बार राजा ने कहा कि आपने फिर से बहुत अच्छी बात कही, क्या बहुत अच्छी बात कही कि जो अच्छा करता है उसका रिजल्ट भी, अच्छे काम का रिजल्ट भी कैसा होता है, अच्छा होता है। फिर उनके पास दो बैग्स हो गए गोल्ड कॉइन्स के। गॉड इज ट्रूली ग्रेट. अब वो कहता है भगवान सच में बहुत ग्रेट है। When the tree grows it will give only one crop a year. भगवान सच में ग्रेट हैं, ट्रूली ग्रेट है, क्योंकि जब ये ट्री बड़ा होगा तो ये एक साल में एक ही बार क्रॉप देगा, मतलब एक ही बार फल देगा। But with God's grace and the emperor's goodness it has given me two crops on the very day it was planted. वो कह रहे हैं भगवान की कृपा से, राजा की अच्छाई से मुझे देखो सेम डे जब मैंने ट्री प्लांट किया मुझे सेम डे दो दो फल प्राप्त हो गए, मतलब दो दो बैग मिल गए गोल्ड कॉइन्स के। अब राजा बाबुर कहते हैं एक्सट्रीमली वेल सेड। अब वो और खुश हो गए और कहते हैं बिल्कुल सही बात कही, तुम तो बहुत दिमाग की बात कह कर रहे हो। हर बात पे वो कोई ना कोई तुक दे रहा था ना, इतनी अच्छी विजडम वाली बात कर रहा था। Another bag of gold coins was given to the old man. अब थर्ड बैग भी गोल्ड कॉइन का उसे दे दिया गया। Come on Babur smiled at his attendant, let's leave or this old man will empty my treasury. Babur हंसने लगते हैं और कहते हैं कम ऑन अटेंडेंट, यहाँ से चलो वरना ये बूढ़ा व्यक्ति तो मेरा खजाना ही खाली कर देगा। ट्रेजरी मतलब खजाना, मेरा खजाना खाली कर देगा। बैठे बैठे उसने यहाँ पर तीन गोल्ड कॉइन मेरे से ले लिए, बैग, तीन गोल्ड कॉइन के बैग मुझसे इतनी अच्छी अच्छी बातें करके ले लिए। अब वो ओल्ड मैन कहता है वेट अ मिनट, क्या कहता है, रुको एक मिनट के लिए। Babur turned around because the man's weak voice was replaced by a very strong one. अब बाबुर क्या करता है, जैसे ही टर्न होता है, क्यों टर्न होता है, क्योंकि मैन अभी तक बहुत हकलाते हुए धीरे धीरे बोल रहा था, बूढ़े की आवाज़ में बोल रहा था, पर अब उसकी वॉइस बड़ी स्ट्रांग हो गई है। Raman threw away his beard and Babur stared at him shocked. Raman ने अपनी दाढ़ी निकाली, वो जो ओल्ड मैन था वो रमन था, तेनाली रमन था, उसने अपनी दाढ़ी निकाली और बाबुर उससे घूरते रह गए, शॉक्ड रह गए। और रमन ने कहा God is great and so is the emperor. God बहुत ग्रेट हैं और ऐसे ही एम्परर आप भी ग्रेट हैं। And Raman has won his praise three times now in five minutes. और देखो तेनाली रमन ने सिर्फ पाँच मिनट में तीन तीन गोल्ड कॉइन्स के बैग्स जीत लिए रिवॉर्ड में। Babur shook his head and smile. Babur अपने सिर को पकड़ लेते हैं, हिलाते हैं और स्माइल करते हैं और कहते हैं you deserve all your fame Raman. तुम्हारी जितनी भी फेम, मतलब जितनी भी फेमस हो तुम, ये सारे तुम डिजर्व करते हो, तुम सच में इतने काबिल हो।
You are truly a very clever man, तुम सच में एक बहुत ही क्लेवर मैन हो। Take your rewards and tell your king about your success here. ये अपना रिवॉर्ड लो और अपने राजा को जाकर तुम्हारी सफलता के बारे में ज़रूर बताना। And also tell him that he is a lucky man to have you in his court. और उन्हें यह भी कहना कि तुम बहुत लकी हो, मतलब राजा बहुत लकी है कि तेनाली रमन जैसा पर्सन उनकी कोर्ट में है। देखो कितनी प्यारी स्टोरी है कि राजा ने सोच लिया था कि उसके जोक्स पर नहीं हंसेंगे, उसे रिवॉर्ड नहीं देंगे, बट उसने अपनी बुद्धिमत्ता से, अपनी क्लेवरनेस से क्या किया, तीन तीन गोल्ड कॉइन्स के बैग्स जीत लिए। बहुत ही प्यारी स्टोरी थी तेनाली रमन की, जिसे देविका रंगाचारी ने राइट किया था। इस स्टोरी को आप खुद अपने वर्ड्स में समझेंगे और अपने पेरेंट्स को, ग्रैंड पेरेंट्स को इस स्टोरी को नरेट करेंगे, वर्ड टू वर्ड समझाएंगे। इस स्टोरी को अब आप ही ट्रांसलेट करेंगे। Okay, have a nice day to all.